हेलो हाई दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से कोश्चन कहीं से आंसर मदवन से इस श्रंखला में आप सभी का स्वागत है और आज हमारे बीच में हैं पांडो हों से कुल्दीब भाई जो की 20 वर्षों से समर्पित रूप से सेवाएं दे रहे हैं तो आज हमारे एक कुमार भाई का कोश्चन है कुल्दीब भाई से कि ज्यान किया है ज्यान से हम किस तरह से परिवर्तन ला सकते हैं ज्यान क्या है एक बार इस चीज़ पर प्रकाष डालेंगे ज्ञान प्रकाश है ज्ञान श्रस्त्र है और ज्ञान वेक है ज्ञान समझ है ज्ञान की डेफिनिशन वह होता है जैसे मैं ने everlasting बताया कि ज्ञान जो है वो परकाश है जो हमारे अंदर अंध्कार है अंध्कार जिसे जो परशन है कि अंध्यरी तरफ ले जाते है तो ज्ञान हमें उन अंध्यरों से जाने से रोगता है ज्ञान 5 जले कोई बात आजाती है, हमारे मन में जो प्रशन चलते हैं, जो उल्जने चलती हैं, जो प्रशन उठते हैं, वियरत के या दूसरे, जो भी अनेक प्रगार के प्रशन होते हैं, वित्ती कई बार मांसिक होता है, कई बार संसारिक होता है, कई बार ओफिशल होता है, तो कई बार प्रशन उसके मन में होते हैं जो उसको अंधरिक तरफ ले जाते हैं तो जो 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 उसके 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 करता है तो उन परशनों को काट लेता है काट लेता है और उनको काट कर अपना रास्ता बना लेता है और अपने जो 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 योग का मार गया उसके प्रशस्त रहता है और जो है ज्यान जो है जो हमारे अंदर डबल लाइट पन लेके आती है यह जो गयान जो समझ है वो ऑन दर डबल लाइट पन लेके आती है हलका पनद लुका बनाती है ज्यान हमें हलका बनाता नों अनकि बहर कोले क्वायद आउठ जो हमें बहर का अच्छा कि मैं डबल लाइट रहूं और कोई श्रीमत के बार करम करें उल्टा करम करें और बार हो जाए और श्रीमत को आप दूसरे सीड़ी अपनाएं बोलें मैं इसी से हलका रहूंगा यह वो कोई ज्यान नहीं है कि जो जो करम श्रीमत के अंदर में हैं वो डबल लाइट बनाते हैं अपने को और यह ज्यान बहुश्री प्रालवद्वी बनाता है वो कैसे उसका प्रतक्ष परमाण तो सबसे पहले यह जो परमात्मा हमें इस संगा मयोग पर अपना परीचे दे करके और यह सिर्ष्ट ज्य ज्यान देकर के आत्मा परमात्ना का जो ज्यान है और ड्रामा का जो ज्यान है जन्मों का जो पूरा ज्यान है जाड़ा का जो ज्यान है जो मुख्ये पांचित्र है इस समय पूरा ज्यान आ जाता है इनको समझ लेने के बाद जिस व्यक्तिनिवस ज्यान को समझा है श्री ब वाद में वह उसके पुरबाव अपने पूर्षार्त को पर डिकार करता है अर जो 1961 घ्रण में जोसे पहल सुव्धा करते हैं याम मेले यालें ने के जाते हैं और फिर वो जल दिकर्ण नहीं प्रूमाज करते हैं तो वो भी अगर वो भी जो बाव को संदिय जिनको मिला है पुरी जाने से वो भी सत्युक्यादी में एड़ हो जाते हैं श्री बवान होगा चाहिए जिसने यह ग्यान लिया वो उसको वर्सा जूल मिलेगा मिलना ही है उसको अब बात आती है उसको ग्यान को कितना उठाया उसने कितना ग्यान को उठाया कितना समझ लिया उसने परमात्म को समझा उसका अनुभाव किया उसका प्यार लिया उसकी गोद ली हैं उसको अपना बनाया उसको अपना वारिज बनाया टरस्टी बनके रहा यह सब बाते उसकी प्रालब्द के उंदर जोड़ते हैं उसमें सब बाते जोड़ती हैं उसमें कितना उन्मित बनके रहा विकारों से कितना अमुक्त रहा कितना उसने यो का बहुत लंबा काला भ्यास किया यह सब बाते उसके प्रालब्द में जोड़ती है और जितना उसने अपने पुर्शार स्क्राइस रिस्ट का उसमें किया पुशाब किया है